ये बाट ठीक है कि साब का सिनाम व्यक्ति थे, संग नहीं बना पाए, इसलिए जादा नहीं चल पाए, इसलिए जादा करांति नहीं पाए, उनकी जो करांति का जो रिजल्ट है वो आप यूपी में देखोगे और यूपी में उसका पतन भी आप देखोगे, क्योंकि पीछे कोई संग नहीं है, व्यक्तियों की जो चमक है वो तारी की तरह होती है, तारा एक साथ चमकेगा आज हमको पूरे पंद्रे महिने हो गए हम लोगों से मिलते रहे, जुलते रहे, बहुत सारे नेता, बहुत सारे संग्ठनों के लोग, अलगलग संग्ठनों के लोग, धम के लोग, भिकू लोग, सरकारी करमचारियों के लीडर, वकील, इंजिनियर, डॉक्टर, धम के लीडर, धम के नेता, धम के संग्ठन, संग्ठन और दो चार राजनितिक संग्ठन भी लड़कों के छोटे मोटे सभी से लगबग मिलते हुए जूम पे और सभी को क्योंकि यहां जूम पर जो आमद रहती है वो अमूमन साथ सो आठ सो नौ सो रहती है आते रहते हैं जाते रहते हैं किसी का पैक खतम हो जाता है के के वाद तो 1718 सो भी जो दिखाता है जूम लास्ट में कि टोटल आना जाना 1718 सो हुआ ऐसा यहां चलता रहता है एक भी दिन हमने छोड़ा नहीं चाह दिवाली है चाह होली है चाह 15 आगस्थ है चाह 26 जनवरी है चाह 14 अपरेल है चाह दिसंबर है और चाहें बेसक हमारी संगति लगी है जब दिल्ली में सबसे वड़ी संगति लगी तब भी जूम सामको चला और जब सब लोग किसी संगती में बाहर जाते हैं तो भी जूम चलता है ये मीटिंग इतनी जबजस्त है पूरे भारत में कि आठ बजे आप कहीं से भी खोल लीजिए ये मीटिंग आपको मिलेगी और साड़े ग्यारे ग्यारे बारे बज़ तक ये मीटिंग मिलती है ग्यारे बज़ तक पक्का मिलती है पहले तो रात के दो दो बज़ तक भी चलती थी अभी ग्यारे से साड़े ग्यारे बारे बज़ जाते हैं कभी और सर्दियों में तो इस जूम मीटिंग में रोना का जाती है क्योंकि सबी लोग रजाई में होते हैं काम से जल्दी बापस आ जाते हैं तो अपने पुराने सिस्टम को पुराने संग को और पुराने उस कारेकरम को जिससे हमारे बच्चे या हम बच्चे जिससे हमारा अस्तित बचा या वो पुराना सिस्टम जब हम सैंशा थे समराड थे विस्व गुरू थे वो हमें लगाता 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 याद आता जा रहा है और हमें जो याददास हमारी पूरी होती जा रही है उससे हमें यकिन बढ़ता जा रहा है कि संग नहीं हमें पहले बचाया और संग ही हमको अब बचाएगा और जब संग नहीं होता है तो हम लडखलाते हैं गिरते हैं मरते हैं और ऐसे ही चलते रहते हैं पर हम laughing पहुँछ पाते हैं अगर आप पुराने संग का जो बुद्द से पहले का संग था या जो प्राकर्तिक संग था या जो हम लोगों का एक साथ रहने का संग था अगर उसको ध्यान से देखेंगे और जाएंगे तो आपको कहीं भी पूरे साहित्ते में एक भी ऐसी समाचार एक भी ऐसी सूचना नहीं मिलेगी कि जब समन लोगों की किसीने मूच काटी हो या समन लोगों को घोड़े पे चड़ने से रोका हो या समन लोगों को नया कपड़ा पहनने से रोका हो या समन लोगों को गोटेदार साड़ी बढ़िया सफेज चमचमाते कपड़े या कुछ नया सामान या कुछ अच्छा खाना या देशी घी से चिपड़ी और देशी घी में तर रोटी या सबजी खाने से किसी ने मरा किया हो एक भी ऐसी सूचना आपको नहीं मिलेगी प्राचिन काल में जो पुराना इत्यास है बावा साथ वंबेट करके इत्यास में तो मिलता है कि जो बलई लोग हैं उन लोगों को जो राइस्थान के लोग थे और उन्हें खाने से रोका बड़िया कपड़ा प्रने से रोका नई चीज खेड़ने से रोका सिराने बैठने से रोका उपर बैठने से रोका पर आपको उस साहित्य में जो साहित्य बुद्ध का है या जो लगबग चार सो पांसो साल पहले का साहित्य है या जो हमारे समराटों के और हमारे राजाओं के जितने भी राज घ्राने या चिन रहे हैं वहां आपको एक भी सेंटेंस ऐसा नहीं जब आप यह सोचोगे और यह जानोगे और इस बात का मरन करोगे कि यह क्या बात हुई कि हमारा पिछले साहित्य में कहीं कोई पतारना है नहीं कहीं कोई एटोस्टिज है नहीं हम कहीं नहीं चिला रहे हैं और जो चिला रहे हैं उन्होंने अपने इत्यास में लिखा नही हमारे इत्यास को तो लिखाए नहीं, अपने में भी नहीं लिखा, कि वो कभी चलाए और चलाए वो लोग, क्योंकि पुराने समय में अगर पतार ना होती, पुराने समय में अगर दबंगई होती, पुराने समय में अगर जाती का सिस्टम होता, पुराने सिस्टम, पुराने स आहिते में जो लोग हैं वो सिर्फ दो चार सब्द पकड़ते हैं और उस पकड़के उसको रोते हैं कौन सा सब्द पकड़ते हैं वो कहते हैं कि चार प्रकार के लोग होते हैं और हम पांच में प्रकार के हैं वो चार प्रकार में एक प्रकार बताते हैं ममन का और दूसरा प् का और पांच्वा प्रकार बताते हैं उन लोगों का जिनको आज एसी एस्टी बोलते हैं या वो समण जो बहुत ज़्यादा करांतिकारी रहे हैं समण तो सारी रहे हैं वमण को छोड़े पर ये सद्ध भी पुराने साहिते में मिलते नहीं है अगर आप बुद्ध का साहिते देखेंगे या उससे पहले का देखेंगे तो आपको ये मिलेंगे नहीं तरसल जो हेरार की बनाई है या जिसने बाद में लिखा है और जो सबसे उपर लिखा है वमण इस वमण से उपर भी एक सब्धा है जिसको कोई नहीं लिखता कोई नहीं बताता कोई अपने उपर कि बनाए हैं वो समणों के रोब हैं, तो मामला उल्टा हो जायेगा, इसलिए कोई भी साहित्यकार जो या कोई भी ऐसा व्यक्षी जो लि边ेगा, या जानकाय देगा, वो अपने पक्ष में लिखेगा, अगर हेर आर्की बननी है या बनानी थी और हम बनाते हेर आरकी, वो दो तरह के लोग हैं जैसा कल मैंने बताया था या तो छत्र वाले जिनके उपर छत्र होती थी या छाता होता था या छपड होता था या छत्र होता था और या खेतिये लोग जिनको छेत्रिये लोग बोला गए छेत्रिये और छत्रिये को छत्रिये करने लगे छत्र वाले क का मतलब है कुछ बेचना वैसे माने बेचना होता है खैदना बेचने को वैसे बोल गए यानि जो बेचता है उसको वैसे बोल गए तो कोई भी आदमी कुछ सब्द भी नहीं है पर सुझ है और सुझ से सुद्ध बना है और सुद्ध का मतलब होता है प्यॉर जिसको सुझा लिया जाए सुझ से सुद्ध बना है यानि कि जिसको सुझा लें जिसको बिल्कुल प्यॉरिफाई कर लें जिसको अलग लग कर लें उसको सुझ बोलते हैं औ और जो सबसे जादा जानकार थे, जो सबसे जादा मारक थे, जो सबसे जादा धम को जानते थे, जो सबसे जादा बुद्ध थे और जो समणों का पूरा संग चलाते थे, जो पूरे नीती चलाते थे, जो एक एक चीज को जानते थे, जो बुद्ध ने सिखाई, वो सारे के सा सारे लोग इन चारों में नहीं आते हैं वो नीजह आते हैं जो सबसे उपर हैं जिनको समण बोलते हैं समण ये तीन Kil इन पूराने चीजों में अगर M7 जाते है तो समण और Mi Moż और बाकी जो मिलता है किसी कहीं कहीं अगर किसी ने लिखा good에 उनमें कोई बीचीज कोई बीचीज है कोई भी चीज इसको बहना है और जो चेत्रिय लोग हैं वो च्छत वाले लोग हैं च्छती लोग वो भी हमें पर वर्मन हम नहीं है ये बात बिलकुल इस पस्ट है कि इसलिए इस पस्ट है क्योंकि हमारे लोग पुरानी चीज़ों को जो पीछे से चली आ रही हैं उनी को सुनते आ रहे हैं उनी को देखते आ रहे हैं तो चिंतन मनन नहीं करते जो एक ने बता दिया वही दूसरा आगे बताता है वही तीसरा बताता है और उसमें कुछ ना कुछ ऐसा मिक्स कर देता है कि वह और जो डार सब्दों से बताता है इसलिए हमारी जो तरक्की है जो हमारी करांती है जो हमारा चेंज है जो हमें आगे बढ कार की चल नहीं है जो हमारे खुद के अपने समण लोग में चल लिए बुद्ध ने जो लड़ाई लड़ी वो संग के थरूर लड़ी यानि कि संग बना का लड़ी और उन्होंने व्यक्ति बाद बलकुल खतम कर दिया अगर आप लोग ध्यान से देखेंगे और जानेंगे त तो जो बुझ हैं या बुद्ध हैं उनका नाम नहीं है वो बुझाने वाले हैं यानि कि कोई व्यक्ति है जो सवालों की जो जिग्यासा को बुझा रहा है जो जितनी भी बाते हैं उनको बुझा रहा है वो बुझ है पर नाम नहीं है संग की ये खास बात है कि व्यक्ति को भी, नाम नहीं है, कोई तो ही किता कि यह काम सध्दत नहा किया है, यह सध़ात नहा किया है, कोई नहीं कहता है, सारे कहते हैं बुद्ध का काम है। और बुद्ध एक उपादी है, जैसे कोई आदमी B.A कर लेता है तो उसको B.A वाला बोलते हैं, वो यह में कर लेता है तो यह में वाला बोलते हैं तो इस तरह से यह एक उपादी है, जैसे डॉक्टर की उपादी है, जैसे इंजीनर की उपादी है, जैसे वकील की उपादी है, वो ऐसे ही बुझाने वाले की बुझ बोलते हैं उसको, पर नाम नहीं है, तो की जो हमारे लोगों ने लड़ाई लड़ी उसके परणा बहुत लंबे होते हैं संग की आईू बहुत बढ़ी होती है बुद्ध ने उस करांटी की गारंटी एक हजार साल तक दी और एक हजार साल तक गारंटी देने के बाद भी वह 2000 साल तक लगग 1718 साल तक चला अभी 400-500 साल पहले खतम हुई यह वो जो क्रांति है बुद्ध की यह बुझ्ज की बना चली है जब यह सारे की सारे कितावें मन्टन चीने आने लगी तब यह चली है तो संग का जो बदलाव होता है वो लंबा चलता है बुझ जैसे लोग बुद्ध जैसे लोग टाइम भी बता के चलते हैं पर व्यक्तियों का जो बदलाव है वो बदलाव बड़ा शौर्ट होता है आप ऐसे समझ सकते हैं कि जैसे संग जो होता है वो सूरज होता है और जो व्यक्ति बदलाव करते हैं व्यक्ति जो महत करते हैं वो तारे की तरह टिम्टमाता है रो भुच जाता है उसकी अलपाई होती है तीस साल बीस साल चालिस साल बस इतना ही होता है उसके बाद उस व्यक्ति का जो औरा है जो चमक है जो वो महत करके लाया है वो खतम हो जाती है क्यों उसके काउंटर में और व्यक्ति आ जाते हैं नाम नहीं है, बुद्ध्र साय नाम बदल दिए, खतम हो गए, उसके बाद जो करांतियां हुई वो महा पुर्पसों ने की, जो संथों ने की, संथों ने जो काम किया वो विट्तिकत काम रहा, वो कहते रहे कि सादू संगत करो, संगती में रहो, संग बनाओ, पर संग नहीं बना पाए चोटा मोटा जो संग बना पाए वो बनाए तो जो जो संत ने जहां-जहां काम किया वो च्छित लिए काम रहा पुरे देश नहीं रहा और वो ज्यादा लंबा नहीं चला उनकी एजूकेशन तो है क्योंकि एजूकेशन तो सारी वही है सिछा तो सारी वही है जो बुद्ध की हैं, जो प्राह करते हैं, वही संतों ने बताई हैं, पर उनकी जो उमर है वो बड़ी कम है और छेत्र का एरिया बड़ा कम है, इसलिए वो करांतियां और बदलाब जादा लंबे समय तक नहीं चले, पर वो बदलाब के बाद कोई व्यक्ति उसको पकड़ लेता ह है, यह ठीक ऐसे जैसे रिले होती है, रिले का मतलब है कि एक व्यक्ति डंडा लेके भागता है दोड़ में, ठक जाता है तो दूसरा व्यक्ति उस डंड़ उपड़के फिर आगे भागता है, फिर तीसरा भागता है, एक भाग चल लएह पर मंजल नहीं मिलती готовी भाइड़ कर भी व्यक्ति रहे क्योंकि बावा साव अंबेट करने जो और्गनिजेसंस बनाई जो संस्थाएं बनाई वह संस्थाएं बाद में तूट गए वह तोड़ी गए आपको पावर चाहिए तो राजनिती की आर्पियाई बनाई पर आर्पियाई तूट गई बहुत साइट अख्वार चलाया वह बाद में बंद हो गया लोग उसको चला नहीं पाए भारतिया बहुत महासाव बनाई उसके हजार टुकड़े कर दिये बीशन टुकड़े कर दिये वह खतम हो गया तो घर घर में सम्ता संग्दल हो गया वह तूट गया तो जो व्यक्ति की जो जो रही उनका विचार चलता है पर उस विचार का जो फल आना था वह फल नहीं आया जितना आया या उसके बाद में वह खतम नहीं होई तो कुछ छेती लोगों ने पकड़ा जैसे बीपी मौरिया ने पकड़ा नौट के अंदर और वहां जो दलित पैंथरे है भाराष्ट के अंदर उन्हों ने पकड़ा पर दलत पैंथर को भी तोड़ दिया गया उन्हीं सो एकतर में कांग्रेसा तोड़ दिया और इधर बीपी मौरियार्ट जो आर्पाई के थो बहुत सारे मले लेके आए और मिस्टर बने वो भी खतम हो गया जो उत्तर बात में एक व्यक्ति ने और उठाया काम उन्निस सो चौशट में साहब कासी नाम ने वो किताब पड़ी और साधी ना करने का फैसला करके काम पे लग गए वो आईएस के एक्जाम होता है जो एक्पोसिव डिपार्टमेंट में वो रहे साइंटिस्ट रहे उसको उन्होंन पाइल नहीं उन दनों नेट रही सारा काम डायरी में होता था सारा काम हाथ से होता था लोगों से मिलना तो वो लाइक मांडिट लोगों को ढूंडते रहे कौन कोन आदमी है नौर्थ के अंदर कुछ लोग तयार थे पर महराश्ट में ज्यादा तयार थे क्योंकि महराश् और वहां वो काम करते रहे काम करते रहे तो उनका जो काम करने का जो वीजन रहा वो भी एक तरफ रहा उस समय तक वो आर्पियाई को सपोर्ट करते थे और उनका जो वीजन था यह था कि आर्पियाई खटी हो जाए जैसे आज के समय यह जो समढ़ संग है यह कहता है कि भाई समर्ण संके लोगों ने पहले मेहनत की कि भी सारे समर्ण ने खटे हो जाए साहब कासी नाम ने की कि ये आरपाई के सारे लोग खटे हो जाए क्योंकि पॉलिटिकल पावर की तरफ उनका ध्यान गया और पॉलिटिकल पावर के लिए वो पैसे करते रहें पर 1971 में जब चुनाब हुआ और लोग सबाकी एक सीट के बद्ले सारी सीट आरपेने को दे दी हैं तो वो तूट गए बावस आपको एक सीट मिली और बागी सीट सारी कान भी को मिली तब उनको ये समझ में आ गया कि जब तक शोशल रूट नहीं होंगी सामाजिक जणे नहीं गहरी होंगी राजनिती का फूर नहीं आ सकता राजनिती का फल नहीं आ सकता ये बात अगर वो मज़े मज़ाए पूरे पुराने जानकार अगर वो होते तो उ बुझकों जानगाई लेली होती तो उनको समंज़दा आ जाता पर – और बुख्रेंस से अगर देखते हैं क्योंकि बुद्ध में बुद्ध को उन्हों ने बकार गुष नागपुर में सिर्फ एक बुद्धिस रिश्टर्स सेंटर बनाया, एक मीटिंग हुई, उसके बाद वो मीटिंग महां हुई नहीं, क्योंकि बुद्ध ने सोचल वर्क किया, कोई पॉलिटिकल वर्क किया नहीं, तो वहां से उन्होंने सोचल वर्क आरहम किया, और सोचल व और पड़े लिखे लोग और पैसा सिर्फ सरकारी करमचारियों के पास था सरकारी करमचारियों की संख्या दीर दीरे बढ़ रही थी और वो लोग आगे बढ़ रहे थे और जब पेट में रोटी हो और दिमाग में शांती हो तो आदमी अपने पुराने दिनों को याद करता ह हमाई लोगों ने पुरान दिन याद किये कि हम शाशक थे बावा साथ लिखके गए उनको पढ़ा दीदे लोग बढ़ने लगे और 1978 में बाम सिफ डिक्लेर हो गई 1973 से लेके 1975 साल लगे उनको बाम सिफ को डिक्लेर करने में एक अकिला व्यक्ति ये काम करता है व्यक्ति काम करा इध्यान अखना उसके बाद में नौर्थ हिंडिया के अंदर लोगों ने जादा साहब कासिराम जी को तबज्यो दी नहीं तो यहां 14 अप्रेल के आसपास में 1980 मे अंबेटकर मेले की ऑन वील पे स्टार्ट हुई अंबेटकर मेला ऑन वील दो साल चला नौर्थ के अंदर थोड़ी सी जागरती आई फिर काम चल पड़ा काम चल पड़ा उसके बाद उन्होंने ये देखा कि सरकारी जो करमचारी है ये एजिटेसन नहीं कर सकता क्योंकि सर कार जो नीतिया बना रही है अगर उसका विरोध नहीं करेंगे तो वो नीतियों के लिए कैसे बदलाब करेंगे तो उन्होंने दलित, सोसित, संगर, समाज, जो समीती है वो बनाई 6 दिसंबर 1981 को और उसी दिन उन्होंने बी आर्सी भी बनाई यानि बुद्धिस का उन्होंने काम आगे नहीं बढ़ाया क्योंकि वो जानते थे कि जो अगर मैं इसको धंके काम को आगे बढ़ाऊंगा तो लोग उलच जाएंगे इसमें और जंज आगरती डुक जाएगी और ये बात सच भी है क्योंकि धर्म का जो मामला है वो लोगों को अंदभक्त मना देता है लोग सुनते नहीं है इसलिए बी आर्सी का आइडिया उनके दिमाग में होते हुए भी उन्होंने उसको छोड़ दिया और एक मिटिंग करने के बाद में और डी एस फोर में काम सुरू हो गया और साथ साथ बाम से भी चलती रही है क्योंकि बाम से जो मनी आती थी माइंड आता था और वहां से वर्कर आते थी डी एस फोर में जो लोग थे वो शोशित लोग गरीब लोग मजदूर लोग थे उनके पास पैसा नहीं सकता था पर वो भीड थी और ये दोनों का जो मिस्रन था ये मूवमेंट को आगे बढ़ाता रहा ये मूवमेंट आगे अपरेल उनिस सो चौरासी को चौदे अपरेल उनिस सो चौरासी को बामसेफ से बियस पी बराने के बाद में च्छासी में वो तूट गए च्छासी में कुछ लोगों ने बामसेफ को तोट लिया क्यों तोड़ा सरकारी करमचारी राजनीती में जानी सकता और सुरू में न non-religious और non-political है फिर अचानक से वो पॉलिटिक्स के में उनका जो नीडर है वो चला जाए तो कुछ लोग हट हो गए क्योंकि जो लोग नौकी में थे उनको पॉलिटिक्स करनी थी ही नहीं इसलिए उन्होंने बाम सेफ को तोड़ दिया या बाम सेफ के साथ चले गए और बा खापरडे जी थे राम खोपरगड़े थे और जली जी थे बाद में चुकि मैंने यहां कैवार बताया है कि जब भी कोई संग तूटता है या जब भी कोई एक कोई बड़ी चीज तूटती है या संग जैसी चीज तूटती है या जब इखटे होते हैं वो तूटती है तो तो वो पेड़ की डाली की तरह सूख जाते हैं या पूरी जिन्दी की चिला दे रहते हैं ये बात सब जीगे बलगुल फिट बैठती है ये प्राकरती बात है जो खापड़े और राम खोपड़ा गड़े थे वो एक तरफ होगे बाद में सिर्फ चार साल के अंदर और जली जली जी बहुत दिन तक निश्क Χι रहे ञें और खापड़े और राम खोपड़ा गड़े दोनों ही महराश्ट के महराड खें ये बोरकर मेसराम, मूलचन, वैचन भाई, राठोर, ताराम, ये उन लड़कों में आते थे, जिनको कहीं उल्टा सीधा कहने के लिए जैसे आज कम येज में या कम जानका लोग होते हैं और वो बोलते हैं, वहाँ से जो टूट आरम होई बाम सेफ के अंदर, तो बाम से बाह आयवती हैं, बीर सिंग बहुत हैं, विजय मानका, सुरेश मानका, रसोग सरस्वती, धरंबीर भारती, आरपी, पी आरम बेटकर, बहुत नाम है ऐसे, पर दुख इस बात का है, कि जितने भी लोगों ने यहाँ बाम सेफ के सीखे, या बाम सेफ से टुकड़े किये, या ब पाए, इसलिए ज्यादा नहीं चल पाए, इसलिए ज्यादा करांती नहीं पाए, उनकी जो करांती का जो रिजल्ट है, वो आप यूपी में देखोगे, और यूपी में उसका पतन भी आप देखोगे, क्योंकि पीछे कोई संग नहीं है, व्यक्तियों की जो चमक है, वो त संग की चमक नहीं जाती संग मरा हुआ भी तारे से हजार गुना ज्यादा अच्छा होता है क्योंकि संग जब निकल के आता है तो एक साथ ही सूरज की तरह चकाचौन करेता है आंके सब बनाए जो भी बाम सिर्फ के नाम से दावा करते हैं जली जी ने पैगाम बना लिया बात के अंदर बोरकर जी ने अपना बाम से बना लिया मेसराम जी ने अलग से तूट तूट गए फिर मेसराम जी के अलग से फिर द्वारा तूट गई जो अभी राम थे वो लग चले गए ताराराम तेलक चले गए, हम भी काम करते थे, हम वीडियो बनाना सू कर दिये, धम की, पर संग की कसक दिल में रही, क्योंकि ये तो 2002 में पैदा होगी थी, समझ में आ गया था कि बिना संग के नहीं जीते, इसलिए संग के आइडियो को सब को बताया गया, ऐसा नहीं है कि बत संग बनाने की सोच भी नहीं सकते, ऐसा नहीं है कि इसे बात नहीं हुई, सबसे बात हुई है, बोरकर जी आये थे, वहाँ, वहाँ बात रखी थी, अब से चार साल पहले जो आंद भाहुन के अंदर, और भी संग्ठन के लोग आये थे, और भी बाम सिप के टूटे धड़ को लगाव हो जाता है, वो व्यक्ति संग्ठन छोड़ता नहीं है, पद नहीं छोड़ता है, संग्ठन आगे नहीं बढ़ पाते हैं, उनमें बढ़ने का कोई तरह का नहीं है, संग्ठन वाले पहले अपना फूटू चापते हैं, अपना नाम चापते हैं, और किस लोग उन बुद्ध की मुट्या मनाई हैं और बुद्ध का तो कोई नाम भी नहीं जानता कोई नहीं कहता कि यह सध्धत गौतम का संग है कोई नहीं कहता कि यह बुद्ध का संग है संग का संग बोलते हैं और बुद्ध खुद कहते हैं संग का संग है धम का ही धम है मेरा कुछ नहीं ह तो ये जो अंतर है संग में और संग्ठन में इसको अगर आप देखोगे तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि बामसेफ जैसी संस्था भी हमारा कल्यान नहीं कर सकती क्योंकि वो तो खुद अपना कल्यान नहीं कर पा रही है अगर बामसेफ के अंदर एबिलिटी होती या बामसेफ जैसी संसा कुछ कर सकती होती तो सबसे पहले तो वो ये करती कि उसके यहां कभी कोई तूट फूट ना हो और वो अपना सिस्टम ऐसा करे कि जो बाद में हमें परिशान ना होना पड़े क्यों ना परिशान होना पड़े बुद्ध के बाद जो संग का सिस्टम चला वो देर हजार साल तक चला पर बावा साब ने जो सिस्टम चलाया क्योंकि वो संग पर आधारित नहीं था वो ज्यादा लंबा नहीं चला और बाद में जो भी व्यक् नहीं है वो चलता है और दुनिया में जितने सिस्टम हैं जो संग के उनकी नौग लालाइफ होती है वो लंबे जीते हैं विक्ति लंबे नहीं जीते हैं विक्तियों के सिस्टम लंबे नहीं चलते हैं इसलिए बहुत सारे लोग हमारे जब यह कहते हैं अजी बिना नेता के त जितने जितने जी ना अपनी प्रसंसा की ना आपने चेहरे के बारे में जिक्र किया, कभी नहीं किया, कोई नहीं जानता क्योंकि बिहार के अंदर जो लोग रहते हैं, वो छोटे और काले होते हैं, और बुद्ध को गोरा लंबा दिखा जाता है, अरे भाई ये अलग सही बीड आगी क्या, ये बीड बाहर की है क्या, सारे लोग तो बिहार के काले और छोटे हैं, ये बुद्ध का खांदारी लंबा इचोड़ा और इतना सुंदरा फिर वो लोग कहां गए, उनका खांदार कहां गया, फिर वो सारे सारे कहां हैं, आज अगर साक्य लोगों को भी आप उठालो, वो भी काले और छोटे होते है अगर वो साख के संसे थे तो भी, तो भी में कोई लंबा, गोरा, लंबा छोड़ा ऐसा एक भी नहीं है, जो होना चाहिए, ये बातें जो प्रसंसा में और जो अतिस्योक्ति मिनाए जाती हैं, ये करांतियों को, बदलाबों को, इंकलाब को खतम करने लिए बनाए जाती है, पर मोह हो जाता है, व्यक्ति को देखके खुस हो जाते हैं, उसकी पूजा पाट करते हैं, उसकी सोने की चांदी की मूटियां गरते हैं, और उसकी बाते हैं खतम हो जाते हैं, अगर आप देखोगे, बुद्ध का सारा का सारा देखोगे, तो बुद्ध ने, कोई कान खोल लें और अपने कानों में जो मेल जमा हुआ है उसको निकाल लें और अपने धिमागों में जो ऊपर जो परज जम गई है उसको उतार लें पर्मनेंट करांती के लिए लंबी करांती के लिए व्यक्ति नहीं होना चाहिए क्योंकि बुद्ध जब बुद्ध की अतिशुक्ति की गई तो लोगों ने ये तो देखा नहीं कि बुद्ध ने काम कैसे किया और क्या किया संग कैसे बनाया कैसे संग चलाया उसके नियम क्या थे किन नियम पर चले वो सारे जो भिकू थे वो सारे पचारक कौन से नियम पर चले क्या नियम उनके बनाए वो तो किसे नहीं देखे क्या देखते हैं बुद्ध ने घर छोड़ दिया बुद्ध खाना एक टाइम खाते थ थे, बुद्ध ने अपना राजपार्ट छोड़ दिया, हलागि राजपार्ट नहीं नहीं था, वो खेतिय थे, छेत्रिय थे, अपना राजपार्ट छोड़ दिया, बुद्ध ने धंदौला छोड़ दी, बुद्ध ने ऐसा छोड़ दिया, वैसा छोड़ दिया, ऐसा कहके परचाइद करते हैं तो ऐसे लोगों की मानता हो गई जो बुद्ध जैसे कपड़े पैने बुद्ध जैसे गंजे हो जो साधी ना करने वाले की गारंटी हो गई ही कि जो साधी नहीं करेगा जो घर नहीं जाएगा वो आदमी समाज के लिए फिल्कु ठीक है वो बहुत सारे महापुरस ने भी किया है क्योंकि जब महापुरस होते हैं उनको वैराग लग जाता है तो वीतरागी जब हो जाते हैं तो वीतरागी तब हो सकता है जब घर चोड़ेगा तो घर का राग रहेगा तो घर भी छोड़ेगा तो वीतरागी हो गया यानि बिना रा तो आदमी सच्चा है जबकि अब यह पुरूब हो गया है कि जो घर छोड़ता है और जो शादी नहीं करता है वह आदमी अच्छा भी हो सकता है खराब भी हो सकता है और बहुत खराब भी हो सकता है इसलिए संग में जो ग्रस्तियों का संग है उसमें तो सब शादी करते हैं पर भिकु संग में शादी नहीं करते, पर भिकु संग से हमें क्या लेना, हमें तो वहाँ से सिर्फ नियम सीख लेंगे, इसलिए जिन लोगों ने संग बनाए, उन्होंने बुद्ध के वही नियम उठाए, उन्होंने ना बुद्ध का चेरा उठाया, ना बुद्ध की मूर् इतना चोड़ा इतना चिकना और पूजा करो इसा पाट करो और संग नहीं उठाया संग उठा लेते तो जीत जाते पुराने टाइम में जिन जिन लोगों ने अकिले-अकिले काम किया उनको नहीं रही होगी उस समय तक जानकारी क्योंकि आज भी लोगों को जानकारी नहीं है कि संग ही सब्वोपर ही होता है, संग ही जिताता है, संग सबसे बड़ा होता है और संग कोई नमन करना चाहिए, और संग सुप्रीम होता है और जिनके पास संग होता है उनके पास दुखाता है नहीं, पुराने समय में इसलिए एक भी एक्टोशिटीज नहीं है समराटा सोक के वारे में के जमाने में या उसके बाद के जमाने में किसी भी नहीं मिलता कहीं भी कि कहीं समरा लोगों को वमरा लोगों ने प्रतारित किया हो बलकर समरा ने प्रतारित किया है वो याचक हुआ करते थे समण की मर्जी यह डंडा मारे या खाना दे तो प्रतारणा करने वाले समण हुआ करते थे प्रतारित होने वाले वमण होते थे संगों तूटा ता हो गया मामला इसलिए जो लोग यह सोचते हैं कि बामसेफ कुछ हमें कर देगी या बामसेफ बड़ा संग्ठन है तो बामसेफ टुकडों में तूटा हुआ संग्ठन है और हैवी संग्ठन और वो संग्ठन ही रहेगा रहेगा और उन्होंने जो सीखा आया ये जो यहाँ से आये टूटके आप ध्यान देना कि उनका केडर सबका लगबग एक्सा है वो मनुबाद को गाली देने से स्टार्ट करके ब्रहमणबाद को गाली देने तक आते हैं बस फरक इतना पड़ा है कि कुछ लोगों ने बहुजन सब्द को मनुबाद वो बहुजन सब्द को और इसमें मूल निवाजी स अपनाया जो साब कासी नाम ने अपनाया था कि पहले उन्होंने सरकारी करमचारी को लिया फिर उन्होंने पॉब्लिक को साथ लिया मास बेस ब्रॉड बेस बनाया बीस पोर्ट से उसके बाद फिर उन्होंने राजनतिकी पार्टी बनाई और जैसे उन्होंने बी आर्सी का ना एलान किया तक कुछ लोगों ने धंके भी बना लिए सब्सक्राइब और अलगलग ब्रांचे बना लिए और कैडर का भी वही पूरा प्रटन है चाहें कोई भी आदमी वहां से ट्रेंग लिखा है किसी ने उस ट्रेंग को अपडेट नहीं किया किसी ने यह सोचने की जहम से इतना ज़्यादा लगाव हो गया है अपनी बातों से अपनी नेतागरी से अपने भाषनों से कि उन्हें समझ मिन आता है वह अच्छे कलेक्टर हो गये हैं पैसा बड़ा अच्छा इकटा करते हैं कुछ अच्छे ऑगनाइजर भी हो गये हैं कुछ लोगों को और वीजनरी भी नहीं है, उनमें से वीजन है ही नहीं, वीजन वही चल रहा है, जो सहाव कासी राम ने दिया, सहाव कासी राम ने जो चीज़ें वहाँ सेट की, जो अधीवेसन सेट किये, जो अधीवेसन सेट करने के तरीके, तब तो नयने बनेते सारे, सेम वही पटन चलता है सब्जी गया कुर्सी मेज तक नहीं बदलती हैं पीछे बोर्ड भी नहीं बदलते हैं थोड़े बहुत नाम बदलते हैं इसलिए परिणाम नहीं आने वाले क्योंकि उनके परिणाम एनकाउंटर हो चुके हैं और जितने परिणाम आने थे आली हैं आप देख सकते हो कि कोई नहीं उठ रहा है कोई उठेगा भी नहीं उठ सकते हैं बेसक आपके पास में पुरानी बंदुख हो चल सकती है बसरते के वो सारे इखटे हो जाएं को कि बहुत सारी बंदू के बहुत सारे आदमी खटे हो जाते हैं तो बंदू चलाने की जोत की नहीं है आदमे देखके वहिवेशी ड़चाएगा ये सामा जी के जुद्ध है इसमें संख्या बल चलता है पर ये जानकारी भी उनके उसमें नहीं है जो उनका पुराना सिस्टम ह उसमें तोड़ने का सिस्टम है तूटने का सिस्टम है इसलिए दो हजार बाइस में भी तूट गए मतलब अब जो मुसीबत आ रही है उसमें भी बावन मेसराम जी का जो संग्ठन है जो बामसे फैक धड़ा है वो तूट गया और तूटने का अफसोस नहीं किसी को कोई अफ किया उनको बलाया आ रहे वो तो थाई ऐसा तो ऐसा था या तो ऐसा था यह था वो था और लगए अपने काम पर काम नहीं होने वाला फिर टूटेंगे फिर टूटेंगे क्योंकि संग्ठन तो लगाता तूटते आ रहे हैं को यह कहें कि संग्ठन नहीं तूटेगा मेरा न नहीं की और सारे लोग उस पर यकिन करते थे उस आदमी के साथ जब तुरड़ दिया तो तुम्हारे साथ तुर तूट नहीं था तो साहब कासी राम जी ने जो बनाया 78 में और वो तूटा, उसके बाद में फिर 4 साल बादी, 6 सी के बाद 4 साल बादी तूट गया वो, तो ये लगाता तूटेंगे, क्योंकि संग्ठनों की नियती तूटना है, पर संग नहीं तूटते, कोई कह सकता है जी कि आपके कुछ लोग संग में चले गए, अरे भाई, व को हर हालत में जाना पड़ेगा, चाहे कुछ हो जाए, हम ना भी भेजाएंगे, तो भी आपका मन नहीं लगेगा, और सारी लोग संग में कभी आ नहीं सकते, क्योंकि कुछ लोगों को रोग होता है, कुछ लोगों को देस होता है, कुछ मानसिक रोगी होते हैं, किसी को पि डरते भी हैं लोग तो डरने वाले तो वैसी मरे हुए होते हैं तो डरने वालों का तो इलाज भी क्या करें उनका तो जाना बहतर है और जिसको एमले एमपी बनना है उसका जाना बहतर है और जिसको संग में पैसा खाना है उसका जाना बहतर है यहां तो नियम एक से एक बहति होगे तो यह सारी चीजें इतनी जबर्शा से इतनी किलियर है इसलिए कोई व्यक्ति अगर आप से यह कहता है कि संग में क्या चल रहा है तो आप यह कह सकते हैं कि संग में वही चल रहा है जो प्राचीन समय में बुद्ध ने संग में और बुद्ध से पहले संग में चलता थ हमारी एक एक बात एक एक चीज वही चल रही है बेसक आज हम चस्मा लगाते हैं बेसक आज कल हम पीशट पहनते हैं बेसक हम मोड़ साहल कार में जाते हैं हम हावाई जहार टेन में घूमते हैं या पैदल जाते हैं ये सब संसाधर हैं पर हमारा तरीका और हमारी रणनीती और हमारा प्लान और हमारे परिणाम वही आएंगे जो समराठ असोप के समय आए थे और यह आएंगे और यह रुकेंगे नहीं क्योंकि संग जब खड़ा होता है तो जब तक जवान नहों रुकता नहीं है ऐसा बुद्रे बताया है क्योंकि ये एक काल चक्र होता है एक बार वो नीचे आता है और फिर जब दुबारा उठता है तो अपनी उचाई पर जाएगा और जब अपनी उचाई पर जाएगा तो नीचे भी आएगा तो जो उचाई पर जा चुके हैं वो नीचे होंगे और यह उपर जाएगा यह 100% होता है हरवार होता है हरवार होगा आप इसम यकीन रखके काम करते हैं, बस इमानदारी बनी रहे, नियत अच्छी बनी रहे, समझदारी बनी रहे, और इस वार एक गल्ती नहीं करनी है, अगर कहीं कोई भी ये दिखाई दे के पाप करम हुआ है, संग के पृट्टी को इस संग घात हुआ है, तो किसी भी व्यक्ति को हर संग घात का मतलब है, हमारे बच्चों के साथ विस्वास घात, हम अपने बच्चों के लिए ये काम कर रहे हैं, इसलिए कोई व्यक्ति ना समझ है, संग उसको माफी तो दे सकता है, पर वो संग के पास आएगा तब, या संग उसके पास जाए तब, या उसकी जानकारी पाना, मीठा मत बनना किसी का, एक वार मीठा बनके हमने गलती कर ली है, कि हम क्यों बुरे बने तो नुकसान हो जाता है, इस वार बुरा बनना है, अगर कोई बुरा करता है, तो संग में बताना है, या आपकी प्राइम टूपी है, जागरित रहोगे दोनों तरफ, यानि जहां आपको नुकसान है, वहां से भी जागरित रहोगे और अपने घर में भी जागरित रहोगे, तो कभी नहीं मारे जाओगे, बाहर जागरित रहोगे, और घर में अगर जागरित नहीं रहोगे, तो घर में मारे जाओगे, तो घरी भुग जाएगा, तो फिर कैसे इसलिए जागदित दौन तरफ रहना है ध्यार बुरा रखना है जो जो संग में रहे हैं अब तक वो हमेसा जीते हैं जो संग में रहता है वो शिकार ही होता है और जो संग से बाहर रहता है वो शिकार होता है बस इतना याद रखेंगे तो ध्रादर संग में जोटते चले जा करेंगे संगंग नमामी धन्यवाद आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी या प्रिंट में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे, या link को कहीं भी share कर सकते है कहीं भी चला सकते है आप YouTube पे चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते है इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिसल लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सों का है उनी की बात को सरल भासा में बताते है हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संगं सरेणं गच्छामी संगं सरनं गच्छामी बूतियं पी बुद्धं सरनं गच्छामी बूतियं पी बुद्धं सरनं गच्छामी बूतियं पी धम्ममर्सरनं गच्छामी नुदियंपि नमं सर्णं गच्छादी नुदियंपि संक्न सेन गच्छादी नुदियंपि पुद्धम सेन गच्छादी ततियं पी धम्मं सर्मं गच्छामी ततियं पी धम्मं सर्मं गच्छामी ततियं पी धम्मं सर्मं गच्छामी साथू, साथू, साथू